हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel beauty gossip, जहां मैं आपको देती हूं स्किन केयर और हेयर केयर से रिलेटेड ब्यूटी टिप्स। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप घर पर ही अपने लिए गुलाब जल बना सकते हैं। वैसे तो गुलाब जल मार-, मार्केट में भी बहुत आसानी से बहुत कम प्राइस में मिल जाता है, लेकिन अगर आप ऑर्गेनिक गुलाब जल अपने लिए घर पर ही बनाना चाहते हैं तो उसका प्रोसेस मैं आज आपको बताऊंगी कि कैसे आप गुलाब जल आसानी से बहुत ही चंद मिनटों में अपने लिए अपने घर पे बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गुलाब जल बनाने के लिए आपको क्या करना है कि एक कटोरी, एक छोटी कटोरी में गुलाब जल की पंखुड़ियाँ ले लें। ध्यान रखें पंखुड़ियाँ साफ़ सुथरी हो, कोई भी पंखुड़ियाँ ख़राब ना हो। साफ़ सुथरी पंखुड़ियाँ जो होती हैं वो आप एक कटोरी ले लें और इसमें आप दो ग्लास पानी डालिए। अब इसको बॉईल करने के लिए रख दीजिए किसी भगोने में। आप दो ग्लास पानी में एक कटोरी गुलाब जल की पंखुड़ियाँ डाल के इसे पाँच से दस मिनट स्लो स्लो उस लैम्प पे वो कीजिएगा, उबालिएगा। बिल्कुल स्लो होना चाहिए, गैस का फ्लेम जो होता है वो बिल्कुल स्लो होना चाहिए, ना मीडियम ना बहुत ज़्यादा उस पर आप करिएगा, नहीं तो जो गुलाब जल की पंखुड़ियों के जो बेनिफिट होते हैं वो सारे डिस्ट्रॉयड हो जाएंगे। तो आप याद रखिएगा जब भी आप गुलाब जल अपने घर पे बनाएं तो बिल्कुल गैस लो करके एकदम तब गुलाब जल के पंखुड़ियाँ उबालिएगा पाँच से दस मिनट तक। जब ये पानी थोड़ा कम हो जाए तो अब आप लास्ट के दो तीन मिनट पे थोड़ा गैस का फ्लेम बढ़ा सकते हैं और इसे बॉईल कीजिए। जब पानी गर्म हो जाए तो इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिएगा और गुलाब की पंखुड़ियाँ इसमें ही रहने दीजिएगा जब तक कि पानी नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे ना आ जाए। आप इसे ठंडा होने के लिए किचन में अपने छोड़ दीजिएगा। अब जब आपका पानी ठंडा हो जाए तो किसी छन्नी की मदद से आप अपना ये पानी छान लीजिएगा और इसमें से गुलाब की पंखुड़ियाँ जो होती हैं उन्हें अलग निकाल दीजिएगा और गुलाब जल जो होता है वो किसी स्प्रे बॉटल या किसी भी बॉटल में स्टोर कर लीजिएगा। आप इसमें थोड़ा सा ग्लिसरीन यानी कि सिर्फ एक या दो चम्मच ग्लिसरीन ऐड कर लीजिए और आप इसे हफ्ते दस दिन तक अपने फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसे सुबह शाम जितनी बार भी चाहें एक एज अ टोनर के रूप में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि टोनर हमारे फेस के लिए कितना इम्पॉर्टेंट होता है। तो आप अगर बाहर से गुलाब जल नहीं खरीदना चाहते हैं तो आप इस तरह से अपने घर पे अपने लिए गुलाब जल बना सकते हैं। आप इसे किसी फेस मास्क में मिलाकर लगा सकते हैं, आप इसे नहाते समय लगा सकते हैं, आप इसे सुबह शाम ऐसा टोनर यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो गुलाब जल बनाने का सिंपल मेथड है ये बहुत ही ईजिली DIY है आपके लिए घर पे गुलाब जल बनाने का और बहुत ही असरदार नुस्खा है, क्योंकि जो बाज़ार के गुलाब जल होते हैं अगर उनमें थोड़ा बहुत भी केमिकल होता है तो स्किन होता है कि कईयों को सूट करता है, कईयों को नहीं करता है। लेकिन ये वाला गुलाब जल आपके चाहे ऑयली स्किन हो, ड्राई स्किन हो या फिर कैसी भी स्किन हो, आपको हंड्रेड परसेंट ये गुलाब जल आपको सूट करेगा।
आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो पे कमेंट करके आप अगर कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं। ये था आज के इस वीडियो में। मैं जल्द ही मिलूंगी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।